हेलो जी हेलो एबरीबन गुड मॉर्निंग रादे रादे कैसे हैं सब हम उमीद करते हैं सब अच्छी होंगे खुश होंगे वेलकम माई यूटूब चैनल तो आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है तो वीडियो पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जलू वीडियो कैसी लगी तो जी आज का जो ब्लोग है वो स्टार्ट हो रहा है सुभा 11.11 का ये टाइम है तो आज है बिदी का बड़े तो बिदी का बड़े है आज 20 जनवरी है सनिवार का दिन है तो बहुत ही ज़्यादा सर्दी हो रही है धूप उप कुछ भी नहीं है जब स नया साल लगा है धूप तो अपने साती ले गया नया साल जनवरी में बिलकुल भी धूप निकली नहीं है बीच जनवरी हो गई है लेकिन हाँ हलका पलका कवी दीख गया सूरज तो दीख गया नहीं तो नहीं और आज तो बहुत ही ज़्यादा ठंड है विदी के बड़े भड़े दिन तो ये चल रहा है आसरंबाले बच्चों का खाना तो ये जो दुफैर का खाना है वो हम बच्चों को खिला रहे हैं हमारे थोड़ी दूर पास में ही मतलब एक अनाथासरम है तो वहां के ये बच्चे हैं तो सबसे पहले अनाथासरम के जो बच्चे हैं उनको खाना खिलाया जाता है उसके वाद फिर बाद में अपने मिलने वालों को सब को खाना खिलाएंगे तो सबसे पहले बच्चों से शुरुआत होती है तो बच्चे खाना खा रहे हैं और अंकित है बिदी के पापा और प्रेमपाल कनिया जो यह हम पहले जहां रहते थे वो बच्चे बहुत अच्छे हैं कुछ भी फंक्सन होता है तो तुरंत खड़े हो जाते हैं काम करवाने के लिए और ये भूदे ही आ गई हैं के लेकर आई हैं वो चकला वेलन पोड़ी उड़ी बिलवाने के लिए तो सब लोग सहोग करते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है सब एक दूसरे से बहुत ज़्यादा साथ देते हैं किसी के हाँ पे कोई भी छोटा मोटा फंक्सन हो तो सब तयार हो जाते हैं काम कराने के लिए तो एक दूसरे के सहोग से सब हो जाता है तो सर्दी थी बहुत ज़्यादा और बिदी के पापा भी बच्चें को खाना खिला रहे हैं सभी के साथ में काम करना पड़ता ही है तो बस इधर उधर अपना जो भी काम है सब लगे हुए हैं और उधर पीछे की साइड पड़ते की पली तरफ हलवाई लगे हुए हैं तो हलवाई अपना काम कर रहे हैं तो सर्दियों में ये तो है नहीं ठंदा नहीं गरम-गरम खाना सब खा लेते हैं तो सही रहता है तो अब की भारना हमने दुफैर का ही रखा है खाना हर साल हम बिदी की जनम दिन पर बच्चे को खाना तो खिलाते हैं एका दिवार मिस हो जाता है लेकिन साम का रखते थे हम तो साम में क्या था कि इतना मतलब सर्दी के टाइम तो है और साम को इतना लेट हो जाते थे ग्यारा बारा का टाइम हो जाता था क्योंकि सब कुछ समगाना पड़ता है और फिर काफी लेट हो जाते सर्दी में तो अब की बार हमने सोचा क्यों नहीं हम अब की बार बच्चों को लेंच कराएंगे और अब का जो प्रोग्राम है हम दिन-दिन में ही निप्टा देंगे तो इस वज़े से हमने अब की बार दिन का ही रखा और जो पली तरह पंटी रहती हैं कीरतन वाली तो वो भी आ गई हैं तो वो इतना देर कीरतन करेंगे अपना भगवान का भजन भजन का आएंगी तो फिर उनको सबको खाना खिलाएंगे, फिर खाना खाने के बाद में, तो अभी वो मना कर रही हैं, फिर उसके बाद अपने मौले पड़ोस के जो भी सब बच्चे हैं और सबको बुलाया है, तो फिर चलता रहेगा, और पर सुंबाइश तारिक में भगवान स्रीराम की जो प्राण पितिष्टा है, वो भी होनी है, तो बस ये खुशी का जो माहौल है, वो चल रहा है, तो बस अब हो गया, सबका खाना पीना, और अब उपर आके बिदी का केक कटेगा, तो बच्चे बना रहे थी बीडियो, तो इस टाइप से बीडियो बना ये हिला हिला के सारी बेकार कर रखी है, तो ये विदी केक कर रही है अपना और विदी ने साम को केक काट लिया, तो बस हो गया, इस टाइप से विदी का बड़े पुनता है हर साल, तो बैठा के फिर, और यहां हो गया है ये बाइश जिन्मरी का, तो मैं बस साम के दीपक वगेरा लगा देती ह एक तो सरदी इतनी हो रही थी क्योंकि बहुत ही जादा ठंड में हाप पैर तो इतने चलते ही नहीं है, एक तो हम उपर रहते हैंना तो और भी ज़्यादा हो लगती है यहां पर बहुत ज़्यादा तो इतनी होज रही थी क्योंकि दीपक बगेरा जलाओ तो भुन भुज यह जला दूँगी तो बस यह सारी मुंबती में लगा देती हूँ फिर भी हवा से देखो एक जला रहे था एक भुजे जा रही है क्योंकि बाहर चल ली थी हवा और यहां पर कुछ लगती भी तेजी है हवा बहुत जादा तो खुसी का माहौल तो ही एक अपने आप से मन में खुसी होती है और सच में लगी रहा है कि आज दिवाली का सा थोड़ा माहौल है क्योंकि बम पटा के खूब छोट रहे थे बच्चे भी खूब मस्ती कर रहे थे और हमारे पास भी रखे हुए हैं तो हम भी चलाएंगे थोड़ी देर बाद क्योंकि पहले उपर का थोड़ा सा दीपक वगेरा चला देते हैं और मुम्मतियां चलाएंगे तो बिधी के पापा चलाएंगे मैं कहरी हूँ आप भी चला लो रखे हुए हैं हमारे पिछली दिवाली के जो अभी निकली है उसी के काफी सारे तो यहां पे चला रहे थे नीचे जाके और खूब सारे बंपटा के चलाएंगे तो बाए बाए दोस्तों